देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, पेपर है अपना 2013 Paper-2। ठीक, ये रिएक्शन आपको कुछ जाना पहचाना लग रहा होगा। C H C L three, C H C L three का जब हम रिएक्शन करवाते हैं के ओ एच के साथ, ठीक है, तो ये इसके साथ रिएक्शन करके सबसे पहले तो बनाता है बच्चों ये, फिर उसके बाद, फिर उसके बाद यहाँ से सी एल माइनस लीव करके और फाइनली बनाता है बच्चों डाइक्लोरोकार्बिन। डाइक्लोरोकार्बिन क्या है? एक इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक है, इलेक्ट्रोफाइल है, और तो और हाईली रिएक्टिव है, और हमेशा हमेशा कार्बीन का जो है डाइक्लोरोकार्बिन या किसी भी टाइप का जो कार्बीन होता है वो रिएक्शन के दरमियान ही बनता है, ठीक है। यहाँ पर जो C minus C C L three जो था बच्चों, ये भी, ये भी रेजोनेंस स्टेबल है, ठीक है, लेकिन ये डाइक्लोरोकार्बिन इसलिए बनता है क्योंकि रिएक्शन ये इसके साथ जो है इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करके और स्टेबल प्रोडक्ट बनाता है, ठीक है। खैर, मेरे कहने का मतलब है कि इलेक्ट्रोफाइल बन गया। अब क्या होगा, अब ये जो ओ एच माइनस है ना बेस, ये सबसे पहला नंबर तो बच्चों यहाँ से, यहाँ से H plus को निकालेगा। तो जैसे यहाँ से H plus को निकालेगा एसिड बेस रिएक्शन के द्वारा, तो आपको पता है ये O minus में कन्वर्ट होगा, O minus में कन्वर्ट होगा। अब अगर हम इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को लिखें तो आपको पता है ये इधर, ये इधर जाएगा, ठीक है। तो ऐसा करने से क्या होगा, इसके ऑर्थो पोजीशन पर निगेटिव चार्ज आ जाएगा।
है ना। और तो और बच्चों इसका एक और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकता है, ठीक है, एक और रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगा जिसमें ये इलेक्ट्रॉन इधर, ये इधर। तो इसके पैरा पोजीशन पर भी क्या होगा, पैरा पोजीशन पर क्या होगा बच्चों, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी और यहाँ पर ये निगेटिवली चार्ज हो जाएगा, ठीक है। अब आपको पता है कि हमारे सामने, मतलब हमारे पास डाइक्लोरोकार्बिन नाम का एक इलेक्ट्रोफाइल है जो कि हाईली रिएक्टिव है। तो ये क्या करेगा, ठीक है, ये क्या करेगा बच्चों, ये अब इसके साथ रिएक्शन करेगा, और रिएक्शन भी कैसा, electrophilic aromatic substitution reaction, EAS, आपने सुना होगा नाम। तो सबसे पहला नंबर हम स्टार्ट इससे करेंगे, सी डबल बॉन्ड ओ, फिर उसके बाद बच्चों ये सी एच थ्री यहाँ पर, यहाँ पर कार्बेनाइन है, ये सी सी एल टू पर क्या करेगा, अटैक करेगा इस तरह से, ठीक है, इसके वैकेंट पी ऑर्बिटल में। तो जब ये अटैक करेगा यहाँ पर, तो फाइनली जो है, फाइनली क्या होगा, ये सी डबल बॉन्ड हो, ये बच्चों तीन बॉन्ड बना लिया। तो अभी मैंने आपको बताया था कि तीन बॉन्ड में देखिए यहाँ पर निगेटिव चार्ज हो, ठीक है। तो जैसे ही ये इसके साथ तीन बॉन्ड बनाएगा कार्बन, तो यहाँ पर निगेटिव चार्ज आ जाएगा, यहाँ पर एक हाइड्रोजन भी है, है ना। अब क्या होगा बच्चों, यहाँ पर ये जो C माइनस है ना, ठीक है, C माइनस जो है ये इंट्रामोलिकुलर एसिड बेस रिएक्शन करेगा और ये यहाँ से H plus को निकाले। तो जैसे ही H plus को, अच्छा ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा इसलिए हो रहा है बच्चों कि स्टार्टिंग में ये देखिए, स्टार्टिंग में क्या था, ये एरोमेटिक था, स्टार्टिंग में एरोमेटिक था, ठीक है, और इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करने के चक्कर में इसकी एरोमेटिसिटी लॉस हो चुकी है। तो ये अब अपनी एरोमेटिसिटी को क्या करेगा, वापस लाने का कोशिश करेगा। तो उसके लिए ये यहाँ से क्या करेगा, H plus को निकालेगा। तो ये जो यहाँ पर निगेटिव चार्ज बनेगा, बोले तो ये इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट हो जाएगा और ये इधर शिफ्ट होगा। तो फाइनली जो है, फाइनली एक प्रोडक्ट आपको बनता हुआ दिखेगा, ठीक। ये O माइनस हो गया, ठीक है, ऐसा।
अब आप इसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे, जब आप इसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो ये जो दो Cl है ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, ये जो दो Cl है ये किसमें कन्वर्ट होगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा बच्चों सी एच ओ एच में और ओ एच में। फाइनली जब आप यहाँ से एच टू ओ निकाल देंगे, क्योंकि आपको पता है ये जेम डाइओल है, अनस्टेबल है, तो ऐसी स्थिति में यहाँ से डिहाइड्रेशन होगा और डिहाइड्रेशन होने के बाद, डिहाइड्रेशन होने के बाद फाइनली क्या होगा, ये O माइनस ओ एच में कन्वर्ट हो जाएगा और ये सी एच ओ में कन्वर्ट होगा और ये बच्चों सी एच थ्री बन, समझ रहे हो बात। तो ये जो आपको प्रोडक्ट मिल रहा है, ठीक है, ये जो आपको प्रोडक्ट मिल रहा है बच्चों, यही है हमारा मेजर प्रोडक्ट, ठीक है, यही है हमारा मेजर प्रोडक्ट। अब आपके दिमाग में एक बात आएगा कि इस रिएक्शन का नाम क्या है बच्चों, ये रीमर टीमर आरटी रिएक्शन आपने पढ़ा होगा, ठीक है, रीमर टीमर कार्बोक्सिलेशन फॉर्माइलेशन करके दो रिएक्शन होता है। तो ये क्या है, ये है बच्चों फॉर्माइलेशन, ठीक। अब ये जो डाइक्लोरोकार्बिन था इसका इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन देखिए ऑर्थो के साथ हुआ है, तो पैरा के साथ भी हो सकता है, पैरा के साथ भी हो सकता है। और अगर हम पैरा के साथ इसका ई एस करना चाहते हैं तो अब ये अटैक जो है बच्चों यहाँ से होगा, है ना, मतलब इस, इस दूसरे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से हमें प्रोसीड करना होगा। चलिए प्रोसीड करते हैं। यहाँ पर बच्चों सी एच थ्री, ठीक है, यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ डबल बॉन्ड ऐसा। फिर उसके बाद बच्चों ये हमारा सी सी एल टू है, डाइक्लोरोकार्बिन, इसके पास एक वेकेंट पी ऑर्बिटल भी है। तो ये क्या करेगा, एज ए न्यूक्लियोफाइल इसके ऊपर अटैक करेगा, इलेक्ट्रोफाइल भी है। फाइनली क्या होगा बच्चों, फाइनली यहाँ पर डबल बॉन्ड, ये सी डबल बॉन्ड हो, फिर उसके बाद बच्चों यहाँ सी एच थ्री, फिर क्या होगा तो सी सी एल टू होगा और यहाँ पर नेगेटिव चार्ज, बोले यहाँ आना, ठीक है, ये बन गया। अब उसके बाद क्या होगा, अब देखिए बच्चों यहाँ पर इस कार्बन पर अब दिक्कत की बात क्या है पता है, दिक्कत की बात यह है कि पिछले वाले में क्या था कि एरोमेटिसिटी लॉस हुई थी और जब यहाँ पर ये बॉन्ड जुड़ा था तो इस कार्बन के पास हाइड्रोजन था, तो जिसके कारण एसिड बेस रिएक्शन करके ये रिएक्शन को, मतलब ये इलेक्ट्रॉन को आगे प्रो-, प्रोसीड करवा दिए थे, तो फाइनली एरोमेटिसिटी गेन हो गई थी। लेकिन यहाँ पर दिक्कत ये है कि इस कार्बन के पास तो अब हाइड्रोजन है ही नहीं, तो फाइनली सिस्टम में जो H2O मौजूद है, ठीक है, उससे क्या करेगा ये? एसिड बेस रिएक्शन करेगा और एसिड बेस रिएक्शन करके इधर बच्चों CH3 और इधर ये CHCl2 के रूप में इस तरह से पड़ा रहेगा। तो ये हमारा दूसरा प्रोडक्ट मिला। क्या ये दूसरा प्रोडक्ट ये मेजर है? नहीं, ये मेजर प्रोडक्ट नहीं हो सकता, ये माइनर प्रोडक्ट हो सकता है। एरोमेटिसिटी ही लॉस हो गई। एरोमेटिसिटी क्या हो गई इसकी? लॉस हो गई, ये नॉन एरोमेटिक कंपाउंड बन गया। समझ रहे हो ना बात को? ठीक है, तो कुल मिलाकर हमें दो प्रोडक्ट मिलेंगे। एक प्रोडक्ट तो बच्चों हमें देखो ये वाला मिला है, ठीक है, और एक प्रोडक्ट बच्चों हमें ये वाला मिला है। ये OH वाला नहीं मिला है, देखिए धोखा देने के लिए यहाँ पर ये भी लिखा हुआ है OH, OH, लेकिन जब इसका जो पहला स्टेप जो था बच्चों, पहला स्टेप जिसमें यहाँ से एसिड बेस रिएक्शन करके ये एनायन बनेगा, ठीक है, तो ये सी डबल बॉन्ड ओ के थ्रू ये प्रोसीड हो रहा है ना, ठीक है, तो कहने का मतलब ये आपको धोखा देने के लिए बनाया गया है। और यहाँ पर क्या किया है, इसमें दोनों बच्चों यहाँ पर एक मोल जो C H C L three है ना, ये एक मोल क्लोरोकार्बिन बनाएगा, डाइक्लोरोकार्बिन, तो किसी एक ही कार्बन पर जो है सी एच ओ ग्रुप लगेंगे, तो ये भी नहीं बनेगा, इसमें यहाँ पर गड़बड़ी है। तो कुल मिलाकर बनेगा तो यही, और बनेगा तो इसमें से ये बनेगा बच्चों मेजर प्रोडक्ट और ये बनेगा माइनर प्रोडक्ट। बोले हाँ या ना? तो बताइए आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा एस मेजर और साथ ही साथ क्यू हो जाएगा माइनर। तो इसका आंसर होगा बच्चों बी कोमा।